हाय एवरीवन, सभी का वार्म वेलकम है Yet Your English Tutor पे। एक दिनों के ब्रेक के बाद मिल रहे हैं। कल मैं ट्रैवल कर रहा था, आपको पता है गवर्नमेंट जॉब में हूँ, कभी-कभी मुझे पूरा दिन ट्रैवल करना पड़ता है जॉब की वजह से, इसलिए बीच-बीच में ब्रेक्स आता है, थोड़ा मैनेज कर लिया करो। आज क्या करने वाले हैं, आज पढ़ने वाले हैं द इकोनॉमिस्ट मैगजीन से एक आर्टिकल को, थिंकिंग आउटसाइड द बॉक्स इसका टाइटल है। ये आर्टिकल साइंस थीम के ऊपर बेस्ड है, तो साइंस वाले आर्टिकल भी आपको पढ़ने आने चाहिए। बहुत ही प्यारा लिखा हुआ आर्टिकल है, जल्दी से दिखा दें आपको आज का क्विज। देखो, ट्रांसलेशन सिर्फ मत करना, ग्रामर, वोकैबुलरी, कॉम्प्रिहेंशन, हर चीज़ को साथ में लेके चलना है। तो तीन क्वेश्चन आपको दिख रहे हैं कॉम्प्रिहेंशन के, दो क्वेश्चन दिख रहे हैं ग्रामर और वोकैब के। सॉल्यूशंस क्लास के लास्ट में करवाऊंगा, मन लगा के सीखो। चलिए आइए कुछ नया सीखते हैं। ऑलराइट, कह रहे थिंकिंग आउटसाइड द बॉक्स। देखिए, बॉक्स का मतलब है डिब्बा, आउटसाइड का मतलब है बाहर, और थिंक करना मतलब सोचना। कह रहे हैं हमें डिब्बे के बाहर सोचना है। अब ये कौन से डिब्बे की बात हो रही है, कौन से बॉक्स की बात हो रही है? देखो, ये एक English में एक इडियम है, इसका मतलब होता है कुछ नया सोचना है। जिस बॉक्स में, जिस दायरे में सभी लोग सोच रहे हैं, उससे बाहर निकलो और अपने लिए कुछ नई सोच को, नए आइडियाज़ को पैदा करो। समझ में आ गई बात? चलो, थिंक आउटसाइड द बॉक्स आपने देख लिया, एक ईडियम का नाम है। अब इसी ईडियम को हम कलर आउटसाइड द लाइन भी बोलते हैं। देखो, ये लाइंस हैं, मैंने एक छोटा सा ड्रॉ-, ड्राइंग बना दिया, सब लोग इसके अंदर कलर करेंगे, ठीक है। मान लीजिए मैंने एक ड्राइंग बनाया एक आदमी का, है ना, सब लोग इस ड्राइंग के लाइंस के अंदर कलर करेंगे, लेकिन आर्टिस्ट तो वो है जो बाहर कलर करके दिखाए, इस आदमी के चारों तरफ की सीनरी को चेंज करना जानता हो। तो थिंक आउटसाइड द बॉक्स का बिल्कुल सिनोनिमस ईडियम होता है कलर आउटसाइड द लाइन। इसका मतलब भी होता है नए सोच से नए आइडियाज़ को लेकर के आना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, टाइटल पैराग्राफ को देखेंगे क्या कहना चाह रहा है। देखो, साइंस थीम का है, थोड़ा सा मुश्किल लगेगा लेकिन मजा आएगा पढ़ के। कह रहा है it is worth remembering that secrets to a healthy brain come not only from a pill और साइकोथेरेपिस्ट काउच। कह रहा है इट इज ये है, और वर्थ का मतलब है लायक, रिमेंबर का मतलब है याद रखना। कह रहा है ये चीज़ याद रखने लायक है, इट इज वर्थ रिमेंबरिंग। कौन सी चीज़ भाई? ये चीज़ है कि सीक्रेट जो है ना, जो रहस्य जो है, और किसके, एक हेल्दी ब्रेन के, एक स्वस्थ दिमाग के। कह रहा है ये जो सीक्रेट्स हैं ये आते हैं, कम होते हैं, और कहाँ से? ना महज एक फ्रॉम पिल से, पिल का मतलब होता है दवा की गोली, ये ना महज एक दवा की गोली से आते हैं या फिर एक साइकोथेरेपिस्ट के काउच से आते हैं। साइकोथेरेपिस्ट कौन होता है? साइकेट्रिस्ट, जो आपकी साइकोथेरेपी करे, आपके दिमाग को अगर कोई कंफ्यूजन है, कोई आपको डिप्रेशन है, तो आपसे बात करके थेरेपी आपको दे। तो उसके काउच का मतलब है उसकी टेबल या उसका सोफा। सेंटेंस थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लिखा हुआ है लेकिन बड़ा आसान है। बस यही कह रहा है कि हमेशा याद रखो, सिर्फ दवाएं और साइकोथेरेपिस्ट का काउच यानी कि उसका सोफा यानी कि उसकी ट्रीटमेंट ही हेल्दी दिमाग का राज नहीं होती है। हेल्दी दिमाग के और भी सीक्रेट्स हैं, उनकी तरफ भी आपको ध्यान देना है। समझ में आ गया ना सेंटेंस? अब वो सीक्रेट्स क्या हैं ये आपको आगे बताएगा। इट की वर्ब है इज, सीक्रेट्स की वर्ब है कम। ये नॉट ओनली से सेंटेंस इसने बनाया है कि ना केवल यहाँ से आते हैं, तो आगे ऐसा भी लिख सकता था बट ऑल्सो फ्रॉम लगा करके कहाँ से आते हैं, तो पूरा सेंटेंस इसने लिखा नहीं है, कंफ्यूज मत होना। अब एक प्यारा सा ग्रामर रूल करवाऊंगा आपको, पहले आपसे सवाल पूछता हूँ, ये वर्थ के बाद में रिमेंबरिंग क्यों लिखा हुआ है? मान लीजिए मेरी मन होता है ऐसा, it is worth to remember मैं लिख देता, तो इस सेंटेंस में कैसे मैं एरर कर डालता, किस रूल की वजह से? चलो रूल समझते हैं। रूल ये है कि सर इंग्लिश में दो एडजेक्टिव्स का आपको रखना है ख्याल, पहला है वर्थ, दूसरा है बिजी। बिजी एक वर्ब भी होती है, एक एडजेक्टिव भी होता है। मैं इन दोनों को एडजेक्टिव की कैटेगरी में डाल रहा हूं। दोनों के बाद में या तो आएगा नाउन या तो आएगा नाउन, और अगर नाउन नहीं है ना तो फिर वर्ब आएगी वर्ब की आईएनजी फॉर्म में, यानी कि जीरंड फॉर्म में। और जीरंड क्या होता है? नाउन का ही जुड़ा हुआ भाई है, है ना। तो इन दोनों के बाद में इस फॉर्मूला को आपको खास, खास जो है ख्याल देना है। मैं आपको इसको एग्जाम्पल के जरिए समझाता हूँ। This car is worth five million. देखिए वर्थ का मतलब होता है लायक या कीमत रखने वाला, तो ये कार लायक है या कीमत रखने वाली है पाँच मिलियन डॉलर की। इस कार की कीमत है पाँच मिलियन डॉलर्स, पचास लाख डॉलर्स। अगला सेंटेंस देखो, अब यहाँ पे कुछ पंगे नहीं लेने हैं, वर्थ के बाद में एक नाउन आया हुआ है फाइव मिलियन डॉलर्स। अगले में देखो, this car is worth to drive. ये कार जो है ना ड्राइव करने लायक है, मतलब इस कार को तो ड्राइव कर ही लेना चाहिए आपको ज़िंदगी में, अगर ड्राइव करने का मौका मिले तो इस कार से अच्छी कोई कार नहीं है। वैसे ही ऐसा भी सेंटेंस हो सकता था, ऐसा भी सेंटेंस हो सकता था, this movie, this movie is worth to watch. ये मूवी तो वास्तव में देखने लायक है, इसको मिस नहीं किया जा सकता। अब ये दोनों ही सेंटेंसेस जो आप देख रहे हो ना, ये गलत हैं। क्यों गलत है भाई? रीजन है सिंपल सा, वर्थ के बाद में टू इन्फिनेटिव ना लगाएं। आप यहां लिखेंगे worth, worth driving, worth driving, और यहां लिखेंगे वर्थ, वर्थ वॉचिंग। वैसे ही when I saw the professor he was busy to look for his notes. जब मैंने प्रोफेसर को देखा तो वो बिजी थे ढूंढते में, ढूंढने में अपने नोट्स को। लुक फॉर करना मतलब ढूंढना। तो यहाँ पे बिजी के बाद में टू लुक फॉर नहीं आएगा, आप यहाँ लिखेंगे टू को निकाल के लुकिंग, कहाँ गया, लुकिंग फॉर हिज नोट्स। बस यहाँ भी वही हुआ है, it is worth to remember नहीं, वर्थ रिमेम्बरिंग। ग्रामर को जितना आसान बनाओगे लॉन्ग टर्म में उतनी ही चीज़ें आप याद रखोगे। आगे बढ़ते हैं, इस आर्टिकल की सारी वोकैबुलरी आपको दिखाऊंगा ताकि आप इसको स्मूथली पढ़ सकें। साथ ही एग्जाम सभी नोटिफाई हो चुके हैं, अगले छः महीने में एसएससी के, बैंकिंग के कई सारे एग्जाम्स आप देखेंगे। होपफुली आपने तैयारी शुरू कर दी है, और अगर अब तक नहीं की है तो मेरी गाइडेंस में वाई टी ऐप पे आप प्रिपेयर कर सकते हैं। ऐप का लिंक इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में रखा है।
तीन तरह के कोर्स मिलेंगे आपको ऐप पे। एक है राइटिंग का कोर्स, जिसमें 60 से 70 घंटे में डिस्क्रिप्टिव लिखना आप सीख सकते हैं बिल्कुल बेसिक से। हज़ारों लोग फ़ायदा ले चुके हैं, आप भी फ़ायदा ले पाएंगे इस कोर्स का। बहुत ही अफोर्डेबल कोर्स है ताकि हर आदमी सीख सके। उसी तरीके से आपको मिलेगा एसएससी का कोर्स और मिल जाएगा आपको बैंकिंग का कोर्स। दोनों कोर्सेज को नए पैटर्न के हिसाब से अपडेट कर दिया गया है। एसएससी और बैंकिंग के कोर्सेज 444 में इस कोड के साथ अवेलेबल हैं। दोनों कोर्सेज का फ़ायदा ले सकते हैं। कोई भी क्वेरी हो, ये नंबर है व्हाट्सअप, इस पर आप मेरी टीम से बात करें। चलिए चलो जी, वो कैप शीट है अपनी। सेक्सिस्ट पे हमने छोड़ा था, अब देखेंगे बाकी के चार वर्ड्स। कॉनंड्रम, देखिए कॉनंड्रम का मतलब होता है एक पहेली, एक पजल, और ऐसी पहेली जिसका सोल्यूशन निकालना मुश्किल हो जाए। मुर्गी पहले आई या अंडा पहले आया, है ना, इस तरह की पहेली। इसको एनिग्मा, मिस्ट्री, रिडल या पैराडॉक्स भी बोलते हैं। इसका कॉमन सा सिनोनिम है मिस्ट्री। मिस्ट्री आज आप आर्टिकल में देखने वाले हैं। The situation in Ukraine is a conundrum. Ukraine में जो सिचुएशन है वो एक कॉनंड्रम, एक पहेली बन चुकी है, पजल बन चुकी है। अगला वर्ड है डिसर्नेबल। ये वर्ड बना है डिसर्न से। डिसर्न का मतलब होता है किसी चीज़ को टच करना। तो डिसर्नेबल वो चीज़ है जो रियल है, जिसको आप नोटिस कर पाएँ, टच कर पाएँ, छू पाएँ, या जो जग जाहिर हो आपके सामने हो, जिसको फील कर पाएँ। सिर्फ टच करने की जरूरत नहीं है। अगर आप फील, मैं आपको कुछ समझा रहा हूँ और आप उसको फील कर पा रहे हो, जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ वो आप महसूस कर पा रहे हो, तो वो बात भी डिसर्नेबल हो जाएगी। और वैसे अगर कोई चीज़ आप टच कर पाओ वो भी डिसर्नेबल है। आ रही बात समझ में? समथिंग नोटिसेबल और apparent. The GST has brought no discernible benefits to the government's revenue. GST लेकर के आया है कोई भी महसूस कर जा सकने वाले बेनिफिट को नहीं सरकार के रेवेन्यू के लिए। तो जो भी बेनिफिट आया ज़्यादा महसूस नहीं हो रहा है, देख करके ज़्यादा बेनिफिट लग नहीं रहा है। पैल्पेबल, एविडेंट, परसेप्टेबल, टेंजिबल सब इसको बोलते हैं। डिसर्नेबल बना है डिसर्न नाम की वर्ब से। आज आप इस आर्टिकल में इस वर्ब को देखेंगे। डिसर्न का मतलब किसी चीज़ को समझना है, फील करना। अगला वर्ड है डिलीजेंस। डिलीजेंस वर्ड याद रखना बड़ा आसान है। आपकी लाइफ में डिलीजेंस की बहुत बड़ी वैल्यू है। डिलीजेंस का मतलब होता है कंसिस्टेंट हार्डवर्क। एकदम धर्म से किसी काम को करते हो ना आप, पूरे मन के साथ में, ईमानदारी के साथ में, तो वो काम बन जाता है आपकी डिलीजेंस, है ना। Her diligence has earned her a solid career. उसकी कंसिस्टेंट हार्डवर्क ने ही उसको एक सॉलिड करियर ला करके दिया है, उसकी वजह से उसका करियर बड़ा सॉलिड बना है। इसको इंडस्ट्रियसनेस भी बोलते हैं और परसिवियरेंस भी बोलते हैं। परसिवियरेंस क्या होता है? किसी काम में लगातार बने रहना, चाहे कितने भी बड़े आपको उसके अंदर फेलियर्स मिले, आप उसका पीछा नहीं छोड़ते हैं, ठीक है। निरंतर बने रहने की क्वालिटी होती है परसिवियरेंस। तो आज डिलीजेंस नाम के नाउन को आर्टिकल में देखेंगे। इसकी एडजेक्टिव फॉर्म होती है डिलीजेंट। मैंने थोड़ा गलत लिख दिया है, फटाफट सही कर दूं उसको। एडजेक्टिव फॉर्म होती है, क्या होती है? डिलीजेंट। चलिए लास्ट वर्ड है स्टिग्मा। स्टिग्मा का मतलब होता है आ, लांछन। किसी चीज पे पड़ जाता है ना लांछन, तो वो होता है स्टिग्मा। जैसे Asian female population is still fighting the stigma around girls pursuing higher education and running businesses. Asia की जो फीमेल पॉपुलेशन है आज भी इस स्टिग्मा से, इस सिंबल ऑफ डिस्ग्रेस से, इस लांछन से स्ट्रगल कर रही हैं, फाइट कर रही हैं। और वो लांछन किस पे है? उन लड़कियों पे जो हायर स्टडीज़ को परस्यू करती हैं और बड़े-बड़े बिजनेसेस को रन करती हैं। आ रही ना बात समझ में? तो कोई कुंठा या ऐसी चीज़ होती है गलत समाज में जिस पे डिस्ग्रेस हो, उसको बोलते हैं स्टिग्मा। इसको स्टेन या मार्क भी बोल सकते हैं। एडजेक्टिव फॉर्म होती है स्टिग्मेटाइज्ड, ऐसी चीज़ जिस पे लांछन लगे हों वो हो जाती है स्टिग्मेटाइज्ड। एडजेक्टिव फॉर्म में इस वर्ड को देखेंगे। तो सारे ही वर्ड्स आपके लिए शायद नए हैं, एक एक आधा पुराना होगा। ऑल राइट, एक समरी दे दें आपको आर्टिकल की, किस बारे में लिखा हुआ है। समरी ये है कि ह्यूमन ब्रेन जो है, हमारा मस्तिष्क, साइंटिस्ट के हिसाब से ये सबसे कॉम्प्लेक्स चीज़ है पूरे यूनिवर्स की। इस आर्टिकल में लिखा हुआ है ये कॉम्प्लेक्स इसलिए क्योंकि इसकी फंक्शनैलिटी को हम समझ नहीं पा रहे हैं, कैसे ब्रेन काम करता है, कैसे मेमोरीज बनती हैं, कैसे थॉट्स बनती हैं। और इसका एक बैड कॉन्सिक्वेंस ये है कि आज तक ब्रेन की छोटी मोटी बीमारियों का भी हम इलाज नहीं कर पाए। हमारे पास कैंसर का इलाज है, हार्ट की बीमारियों का इलाज है, हम इवन नकली घुटने, नकली हाथ पाँव भी लगाना जानते हैं, लेकिन माइग्रेन जैसी छोटी बीमारी भी हमें नहीं पता कैसे उसका इलाज किया जाए। हमारा आर्टिकल ये कह रहा है कि ये सब इसलिए हुआ क्योंकि ब्रेन बड़ा कॉम्प्लेक्स है काम करने में, और दूसरा ब्रेन में रिसर्च जितनी भी हुई है वो आज तक फेल हुई है। लेकिन 21वीं सदी में कुछ नई रिसर्च हो रही है जिनका बहुत अच्छा परिणाम मिल रहा है, और आने वाले आप टाइम में देखेंगे ब्रेन की बीमारियों का इलाज भी हमें मिलने लगेगा। तो कह रहे हैं थिंक आउटसाइड द बॉक्स कर रहे हैं, नए सिरे से इलाज खोज रहे हैं, जो कि बड़ी अच्छी बात है। वेलकमिंग टोन में लिखा हुआ आर्टिकल है। साथ ही आपको सजेस्ट ये भी कर रहा है कि ब्रेन का इलाज जितना दवाओं से होता है उतना ही इलाज होता है आसपास के एनवायरनमेंट से। तो सिर्फ दवाओं पे डिपेंडेंट नहीं रहना है, एनवायरनमेंट को अच्छा कर दोगे तो भी आदमी का ब्रेन हेल्दी हो सकता है। शुरू करेंगे। आर्टिकल की टोन है एक तो वेलकमिंग, दूसरा सजेस्टिंग। ठीक है, कह रहे disorders of the brain are a growing worry. Disorder का मतलब होता है चीज़ों का उथल पुथल होना। कह रहे जो द ब्रेन है, जो ह्यूमन मस्तिष्क है, उसके जो डिसऑर्डर्स हैं, उसमें जो बीमारियां हैं, उथल पुथल है, कह रहे ये बीमारियां एक ग्रोइंग वरी है, दुनिया में सबसे ज़्यादा चिंताजनक बात है। ग्रोइंग मतलब बढ़ती हुई, वरी का मतलब है चिंता। डिसऑर्डर्स आपका सब्जेक्ट है, आर इसकी वर्ब है। डिसऑर्डर आप समझ गए, डिस प्लस में ऑर्डर से बना है। ऑर्डर का मतलब होता है सब चीज़ें सही, डिसऑर्डर का मतलब है सब चीज़ों में उथल पुथल। अब एक कॉन्सेप्ट करवा देते हैं आपको फटाफट। यहाँ पे ब्रेन देख रहे हो, इसके आगे द लगा हुआ है, और कॉन्सेप्ट ये है कि ह्यूमन बॉडी के हर पार्ट के आगे द लगाएंगे। अगर कोई और आर्टिकल ना लगाओ, मान लीजिए लिखा हो माई, अवर, अ, एन, आर्टिकल या पॉजेसिव लिखा हो तब तो कोई बात नहीं, लेकिन ना लगा हो तो उस केस में द जरूर लगाएंगे। Brain is the centre of life, brain जो है जीवन का सेंटर है। तो आप यहाँ क्या लिखेंगे? आप ब्रेन नहीं लिखेंगे, आप लिखेंगे आप लिखने वाले हैं द ब्रेन, द ब्रेन, क्योंकि कोई भी बॉडी पार्ट हो, हार्ट हो, ब्रेन हो, आई हो, लेग हो, नी हो, इससे फर्क नहीं पड़ता, द लेंगे। The driver of the crashed bus received injury in knee. जो बस के ड्राइवर थे, ड्राइवर साहब थे, उनको इंजरी जो रिसीव हुई उनके घुटने में। नी से पहले कोई आर्टिकल नहीं है, कोई पॉजेसिव नहीं है, तो आप लिखेंगे द नी। मान लीजिए ऐसा लिखा होता in his knee, in his knee, तो इस केस में हिज द नी नहीं लिखना है। बात आ रही है समझ में? आर्टिकल आ जाए, पॉजेसिव आ जाए, हिज, माई, अवर, अवर कुछ भी आ जाए तो उस केस में द तो आता ही नहीं है, तो उस केस में नहीं लगाना। ये द तो तब आएगा जब कोई आर्टिकल या पॉजेसिव ना लगा हो। वैसे ही लास्ट में swimmers put on water resistance goggles to protect eye. तैराक जो होते हैं वो पुट ऑन करते हैं, पुट ऑन करना मतलब पहनना, पहनते हैं पानी को रेजिस्ट करने वाले गॉगल्स को, चश्मों को, आई को प्रोटेक्ट करने के लिए। अब मान लीजिए यहाँ लिखा होता देयर आई या देयर आईज, उस केस में तो कुछ नहीं दिक्कत, लेकिन अगर देयर ना लगाओ ना तो यहाँ लगाना चाहिए द आईज। समझ में आ गई बात? चलो आगे बढ़ते हैं। कह रहा है ट्वेल्व मेंटल, एक second, twelve mental health condition affects about nine seventy million people around the world. कह रहे बारह मस्तिष्क की जो बीमारियां हैं, दिमागी बीमारियां, कह रहे ये अफेक्ट करती हैं, यानी कि इम्पैक्ट करती हैं। अफेक्ट का मतलब होता है प्रभावित करना, तो ये प्रभावित करती हैं, इम्पैक्ट करती हैं लगभग 970 मिलियन लोगों को, सत्तानवे करोड़ लोगों को, और कहाँ पे? पूरी दुनिया में, अराउंड द वर्ल्ड। अब कह रहे ये क्या है सत्तानवे करोड़? कह रहे more than one tenth of the population. ये जो है दुनिया की पॉपुलेशन का एक एक बटा दस से भी ज़्यादा है, दसवें हिस्से से भी ज़्यादा है। आगे बात समझ में? चलो, पॉपुलेशन कितनी है? सात सौ करोड़ जैसी है, है ना? तो अगर अब सौ करोड़ लोग बीमार हैं दिमागी तौर पे तो वन टेन से भी ज़्यादा हो गया ना, इस तरीके से बता रहा है आपको। सेंटेंस में देखने वाला क्या है, कंडीशंस की वो है जो है अफेक्ट, कंडीशंस के बारे में आपको आगे बताएगा। ये वन टेंथ वाला कॉन्सेप्ट आप जानते हैं, एक बार फिर से घूम के आएंगे, पहले पूरा ये जो है ना पैराग्राफ पूरा करते हैं, इस कॉन्सेप्ट को मैं आपको फिर से करवाता हूँ। आगे कह रहा है on top of that neurological problems such as stroke, dementia, migraine, Parkinson's, epilepsy and brain injury are collectively the leading global source of disability. कह रहा है ये सौ करोड़ को बेचारों को छोड़ भी दो जो दिमागी तौर पे बीमार है, कह रहा है अगर इनको छोड़ दोगे ना, इसके भी ऊपर on the top of that ये जो न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हैं, न्यूरोलॉजिकल मतलब रिलेटिंग टू न्यूरॉन, और न्यूरॉन क्या होता है? ब्रेन की सबसे छोटी यूनिट, तो न्यूरोलॉजिकल मतलब दिमागी, समझ में आई बात? तो कह रहे ये जो दिमागी प्रॉब्लम्स हैं जैसे कि stroke, brain stroke, brain stroke मतलब दिमाग पे अटैक आ जाना, दिमागी अटैक आना। डिमेंशिया, डिमेंशिया का मतलब होता है याददाश्त का खो जाना, जब आप बूढ़े होते हैं चीज़ों को भूलने लगते हैं, डिमेंशिया होता है। माइग्रेन आप जानते हैं, सर दर्द। पार्किंसन एक बड़ी खतरनाक बीमारी है जिसमें आप हिलना डुलना भी जो है भूल जाते हो, आपको कुछ समझ नहीं आता मैं क्या कर रहा हूँ, है ना, बूढ़े लोगों को होती है। एपिलेप्सी का मतलब होता है मिर्गी, इसको आप जानते हैं, घर परिवार में देखी होगी आपने, और ब्रेन इंजरी आप जानते हैं। कह रहे हैं इन सब चीज़ों के ऊपर ऑन टॉप ऑफ दैट ये सारी जो खराब खराब बीमारी है ना, ये मिल करके कलेक्टिवली लीडिंग सोर्स है, सबसे बड़ा ग्लोबल सोर्स है, वैश्विक सोर्स है डिसेबिलिटी का, अपाहिज पने का।
आगे बात समझ में? तो दुनिया में सबसे ज़्यादा डिसेबल्स हैं वो इन बीमारियों से मिलके बने हैं। चलो प्रॉब्लम्स की वो है आर, बीमारियों के अंदर फिर से नहीं जाएंगे। डिमेंशिया का मतलब होता है सठिया जाना, और एपिलेप्सी का मतलब होता है क्या, मिर्गी, है ना, मिर्गी। चलो आगे कह रहा है ageing populations with unhealthy ways of life are likely to make this problem much worse everywhere. कह रहा है एज होती हुई पॉपुलेशंस, बूढ़ी पड़ती हुई आबादियां, कह रहे कैसे, अनहेल्दी वेज ऑफ लाइफ के साथ, जीने जीने के अनहेल्दी ढंग के साथ में, कह रहा है ऐसी बूढ़ी पॉपुलेशन जो है वो ज़्यादा लाइकली है, ज़्यादा संभावित है क्या करने के लिए, बनाने के लिए इस प्रॉब्लम को, इस समस्या को और ज़्यादा खराब, मच मच वर्स, और कहाँ पे, एवरीवेयर, हर जगह। तो दुनिया की आबादी बढ़ती जा रही है क्योंकि मेडिकल साइंस जो है डेवलपमेंट कर रहा है, इस वजह से अब हम सत्तर अस्सी नब्बे साल तक जीते हैं। तो ऐसी बूढ़ी पॉपुलेशन जो है खराब लाइफस्टाइल के साथ में इन बीमारियों को और ज़्यादा बुरा बना रही है। पॉपुलेशंस की वर्ब है आर, लाइकली का मतलब है संभावित, और इसमें देखने वाला कुछ नहीं है। अब देखो दो ग्रामर कॉन्सेप्ट्स है, फटाफट मैं बता देता हूँ। जिन्होंने कॉन्सेप्ट्स किए हुए हैं सीधे सीधे क्वेश्चंस को ट्राई करना। पहला कॉन्सेप्ट है कंपैरेटिव डिग्री के साथ में अगर कोई एडवर्ब लगेगी तो वो या तो मच होगी या फार होगी, इसके अलावा कुछ भी नहीं होगी। जैसे Toyota cars are many very so expensive than Tata cars. कह रहे जो टोयोटा की कार्स हैं वो ज़्यादा एक्सपेंसिव होती हैं, या मोर लगा दो, कंपैरेटिव बनाना ना, वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होती हैं टाटा की कार से। वैसे तो मोर एक्सपेंसिव ही अपने आप में ज़्यादा एक्सपेंसिव की बात करता है, लेकिन आप और ज़्यादा जोर डालना चाह रहे हो इसके महंगे होने पे, तो आप क्या कर रहे हो, आप मैनी वेरी एसो को लगा रहे हो। ये तीनों ही गलत है। कंपैरेटिव डिग्री आ गई, मोर आ गया है, है ना, तो उस केस में या तो मच लगेगा या फार लगेगा। इन तीनों को निकालो, यहाँ लिखो मच या फार मोर एक्सपेंसिव, बस इतना ही कॉन्सेप्ट है ये। एक और सेंटेंस बना के दिखा रहा हूं आपको। Monsoon this year has caused many very so more rains than the last year. इस साल के मानसून ने कॉज किया है कहीं ज़्यादा रेन्स को जो है बजाय पिछले साल के। तो मोर आ चुका है, कंपैरेटिव डिग्री आ चुकी है, तो इस केस में मैं तीनों को ना यूज़ करके लगाऊंगा मच या फिर लगाऊंगा फार, ठीक है, फार। चलो अब देखने में तो कॉन्सेप्ट आपको सिंपल लगते हैं क्योंकि मैं करवा देता हूं, आप सुनते रहते हो, पर ये ट्रिगर वर्ड्स हैं, जैसे ही आप कंपैरेटिव डिग्री देखो तो समझ जाया करो मच वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पे ट्रिगर हो जाएगा। दूसरा कॉन्सेप्ट है फ्रैक्शंस वाला, ये भी बड़ा सिंपल है। अगर आप कोई फ्रैक्शन बना रहे हो, बट एक बड़ा तीन, एक बड़ा चार, एक बड़ा पाँच, एक बड़ा छः, एक बड़ा हज़ार, जो भी फ्रैक्शन, अगर उसके शुरू में वन आ रहा है ना, तो वो फ्रैक्शन कभी भी प्लूरल नहीं होगा, वो वन थर्ड्स नहीं होगा, वो वन फोर्थ्स नहीं होगा, वो वन थर्ड होगा, वन फोर्थ होगा। लेकिन अगर ऊपर एक ना हो, ऊपर हो दो तीन चार पाँच, मान लो आपको लिखना हो पाँच बटे सात, आपको लिखना हो दो बटे पाँच, तो वर्ड्स में जब आप लिखते हो तो टू थर्ड्स लिखना पड़ेगा, फाइव फिफ्थ लिखना पड़ेगा, फोर सेवन्स लिखना पड़ेगा। ऊपर अगर वन ना हो तो फ्रैक्शन के लास्ट में एस आएगा। तो कॉन्सेप्ट नंबर एक ये। दूसरा कॉन्सेप्ट सर इनकी वर्ब, देखो जी इनकी वर्ब जो है ना, ये इनके बाद में जो ऑफ रखा है उसके बाद में जो नाउन रखा है ना उसके हिसाब से आएगी।
वर्ब का इस फ्रैक्शन से कोई भी कनेक्शन नहीं है। कॉन्सेप्ट मैं आपको समझा रहा हूँ क्वेश्चन के जरिए। One third of the spectators have या has missed the match because of the rains. एक तिहाई दर्शकों ने मिस कर दिया है मैच को बारिश की वजह से, बिकॉज ऑफ द रेन्स। अब मुझे बताओ यहाँ वन थर्ड ठीक है क्या? अरे वन आ रहा है ना शुरू में, तो ये एस निकाल दो, इस एस का कोई कनेक्शन नहीं है, शुरू में वन आ गया तो एस निकल गया। अब मुझे बताओ ये वर्ब कैसे आएगी? देखो वर्ब का इस वन थर्ड से कोई कनेक्शन नहीं है। वर्ब का किससे कनेक्शन है? ऑफ के बाद में जो नाउन आ रहा है उसके हिसाब से। नाउन क्या आ रहा है? स्पेक्टेटर्स। स्पेक्टेटर्स कैसा है? प्लूरल, तो यहाँ वर्ब आएगी प्लूरल। तो ये वर्ब वाला कनेक्शन जरूर दिमाग में बिठा लेना, वर्ब का इस फ्रैक्शन से कोई कनेक्शन नहीं है। वैसे ही three fifth of the land has या have been sold by the builder. तीन बटा पाँच जो लैंड है, जो भूमि है, बेच दी जा चुकी है इस बिल्डर के जो है जरिए। अब मुझे बताओ थ्री फिफ्थ क्या सही लिखा हुआ है? गलत है सर, लास्ट में आना चाहिए एस, क्योंकि शुरू में आ चुका है थ्री, तो मैं लिखूंगा थ्री फिफ्थ। बात आ गई समझ में? अच्छा वर्ब कैसे आएगी इसकी? सर वर्ब आएगी लैंड के हिसाब से। लैंड अनकाउंटेबल नाउन है, लैंड को काउंट नहीं कर सकते हैं। लैंड को आपको किलोमीटर में काउंट करना पड़ता है, गज में काउंट करना पड़ता है, इसकी अलग से यूनिट है, तो ये अनकाउंटेबल है, इसलिए इसकी वर्ब होगी सिंगुलर। यहां लिखूंगा हैज बीन सॉल्ड। वैसे ही seven tenth of the gentry was या were absent from the voting session yesterday. Last वाला क्वेश्चन मैं आप सभी को करने को दे रहा हूं। जेंट्री नाम के वर्ड को निकाल लेना, नोट्स में आपको बताया हुआ है, ये हमेशा प्लूरल होता है। जेंट्री का मतलब होता है कुलीन लोग, किसी शहर के सबसे अमीर लोग। Gentry is a plural plural noun. अब इसके हिसाब से सही वर्ब को और सही फ्रैक्शन को चूज करना है। सही करके सभी लोग कमेंट्स में डालो ताकि एग्जाम में ये चीज आपको नई ना लगे। ठीक है, लास्ट वाला खुद से कर लोगे, डालना कमेंट्स में, गलत होगा तो जरूर से बताऊंगा। अब आ जाओ नेक्स्ट पैराग्राफ पे, आगे क्या हुआ इसमें जी? कह रहा है in an ideal world science would be coming to the rescue. कह रहा है अगर एक आइडियल वर्ल्ड की बात करें, एक आदर्श दुनिया की बात करें, तो साइंस को आते होना चाहिए था वुड बी कमिंग रेस्क्यू के लिए, बचाव के लिए। भाई इतनी बीमारियां हैं तो साइंस सबसे आगे आना चाहिए ब्रेन की बीमारियों को सही करने, बात भी सही है, साइंस की वर्ब है वुड बी कमिंग। लेकिन हुआ क्या? कह रहा है but the brain is a complex organ. कह रहा है लेकिन जो ब्रेन है वो बड़ा ही पेचीदा ऑर्गन है, बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लेक्स जो है शरीर का अंग है। और कैसे? Sometime described as the most complex structure in the known universe. कह रहे कभी कभी ये डिस्क्राइब्ड भी होता है, इस तरीके से प्रभावित परिभाषित भी होता है। और कैसे? सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर के तौर पे, सबसे ज़्यादा पेचीदा ढांचे के तौर पे हमारे पूरे नॉन यूनिवर्स में जितना भी ब्रह्मांड हमने देखा है। ब्रेन की वर्ब है इस, ब्रेन के आगे द आएगा, हर ऑर्गन के आगे द लगाना है, ब्रेन आई नी, पता ना आपको। और कब लगाना है? जब पॉजेसिव या कोई आर्टिकल ना दिया गया हो। ऑर्गन का मतलब होता है बॉडी पार्ट यानी कि अंग, कॉम्प्लेक्स का मतलब होता है पेचीदा, है ना। चलो आगे क्या कह रहा है? आगे कह रहा है Through good fortune and subsequent diligence twentieth century science provided some pharmacological tools. कह रहे हैं अच्छे फॉर्चून के थ्रू, थ्रू का मतलब है जरिए, इसको वाया भी बोल सकते हैं, ठीक है, या बाय भी बोल सकते हैं। जरिए का मतलब वाया बाय थ्रू। कह रहे हैं जरिए अच्छे फॉर्चून के, अच्छे नसीब के, फॉर्चून मतलब नसीब, और सबसीक्वेंट डिलीजेंस के, और उस नसीब के बाद में जो हमने मेहनत की, डिलीजेंस याद है ना, कंसिस्टेंट हार्डवर्क। कह रहे हैं इन दोनों चीज़ों के जरिए, हमारे अच्छे लक और लक के बाद में खूब सारे हार्डवर्क के जरिए, जो बीसवीं सदी का साइंस है, पिछली सदी का या इक्कीसवीं सदी का, उसने प्रोवाइड किया कुछ फार्माकोलॉजिकल टूल्स को, ऐसे टूल्स को जो फार्मा-, फार्माकोलॉजिकल है, जो कि दवाई से और ट्रीटमेंट से रिलेटेड है। और क्यों ला करके दिया? ये दिया to treat some of the things, treat करने के लिए कुछ चीज़ों को, सम ऑफ द थिंग्स को। अब ये कौन सी चीज़ें हैं भाई? That go wrong with it, जो कि गो रॉन्ग होती हैं, खराब हो जाती हैं इसके साथ में। गो रॉन्ग विद इट का मतलब है ब्रेन के साथ में जो जो बीमारियां होती हैं, जो जो खराबियां होती हैं, उनको ट्रीट करने के लिए बीसवीं सदी के विज्ञान ने कुछ ना कुछ हमें ला करके दिया। बीसवीं सदी के विज्ञान की वर्ब है प्रोवाइडेड, दैट की वर्ब है गो, दैट आया थिंग्स के लिए, एंटीसीडेंट प्लूरल है इसलिए वर्ब भी प्लूरल है। डिलीजेंस, डिलीजेंट ऑलरेडी आप जानते हैं। चलिए कह रहे but its fundamental mysteries have proved difficult to unravel. कह रहे लेकिन इसकी जो बेसिक मिस्ट्रीज हैं, दिमाग की जो आधारभूत पहेलियां हैं, कह रहे ये प्रूव हुई हैं, ये साबित हुई हैं बड़ी ही मुश्किल सुलझाने के लिए, अनरेवल करने के लिए। ये अनरेवल वर्ड आज मैं नोट्स ऐड करना भूल गया। देखिए रेवल का मतलब होता है चीज़ों को गुच्छा बनाना, अनरेवल का मतलब होता है चीज़ों को सुलझाना, तार तार करना। तो इस ब्रेन के गुच्छे को हम आज भी अच्छे से जो है खोल के देख नहीं पाए हैं, समझ नहीं पाए हैं होता क्या है। चलो मिस्ट्रीज की वो है हैव प्रूव्ड, मिस्ट्रीज को कलर देंगे हम, कौन सा कलर देंगे यहाँ पे, ग्रीन, ठीक है, green. Mystery, puzzle, enigma, conundrum याद है ना पहेलियों के लिए। आगे कह रहा है जी as a result progress has been much slower than in treatment for the heart और कैंसर। कह रहा है इसके नतीजे के तौर पे, एक रिजल्ट के तौर पे सब कुछ मुश्किल है, तो कह रहा है एक नतीजे के तौर पे जो हमारी प्रोग्रेस है वो रही, रही है बहुत ही ज़्यादा स्लोअर। अब देखो मच प्लस में कंपैरेटिव डिग्री बताया था ना आपको, और किसके मुकाबले, उन ट्रीटमेंट्स के मुकाबले, उन इलाज के मुकाबले जो होता है हार्ट का और कैंसर का। हार्ट से पहले द लगा हुआ है, बॉडी पार्ट है, द आपको लगाना है। आगे सेंटेंस समझ में, चलो प्रोग्रेस की वर्ब है हैज बीन। अच्छा मच क्यों लगाया गया स्लोअर से पहले, ऑलरेडी हो चुका है। अब आ जाओ नेक्स्ट पैराग्राफ पे। अब इक्कीसवीं सदी में क्या हो रहा है, कह रहा है indeed it has sometimes been hard. कह रहा है इंडीड मतलब वास्तव में, इसको रियली भी बोलते हैं, ठीक है, और इसको एक्चुअली भी बोलते हैं।
कह रहा रियली, एक्चुअली या इंडीड, वास्तव में ये रहा है sometimes, it has been, it has sometimes been hard, कभी कभी ये बहुत मुश्किल रहा है, इट हैज़ बीन हार्ड। और क्या करना, टू डिसर्न, डिसर्न करना, महसूस करना, समझना, और किस चीज़ को, मच प्रोग्रेस को, एट ऑल, बिल्कुल भी। हम कभी-कभी बिल्कुल भी प्रोग्रेस समझ ही नहीं पा रहे हमने कितनी की है, हम अंडरस्टैंड या फील भी नहीं कर पा रहे हैं। कभी-कभी लगता है सौ सालों में ब्रेन के बारे में एक पैसे का भी हमने नहीं सीखा। अरे बात समझ में? इट की वर्ब है has been, present perfect tense है, स्टेटिव वर्ब है, कोई काम नहीं हुआ है, इसलिए हैज के बाद में बी की थर्ड फॉर्म बिन को लगाया गया है। इट हैज बीन हार्ड, ये रहा है मुश्किल। डिसर्न करना, फील करना, टच करना, महसूस करना, किसी चीज को समझना। कह रहा है the private sector spent an estimated 43 billion dollars on research into therapies for Alzheimer's disease. कह रहे प्राइवेट सेक्टर ने स्पेंड कर दिया लगभग 43 बिलियन डॉलर्स को, इतने रुपयों को, और किस चीज़ पे, रिसर्च पे, और रिसर्च है उन थेरेपीज में, उन ट्रीटमेंट्स में जो है अल्जाइमर की डिसीज़ की। अब ये अल्जाइमर डिसीज़ ब्रेन की एक बीमारी है, और ये काम कब हुआ जी? ये काम हुआ बिटवीन 1998 टू 2017। तो इन सालों के बीच में प्राइवेट सेक्टर ने इतना सारा पैसा खर्च किया, और हुआ क्या उसका इलाज? कह रहा and came up empty handed, और यही प्राइवेट सेक्टर जो है केम अप हुआ, निकल करके आया खाली हाथ, एम्प्टी हैंडेड। समझ में आ गया सेंटेंस? सेक्टर की वर्ब है स्पेंड, सेक्टर की वर्ब है केम अप। स्पेंड करना मतलब खर्च करना, केम अप मतलब निकल करके आना। एम्प्टी हैंडेड आप समझते हैं, हैंड जिसके एम्प्टी हो, हाथ जिसके एम्प्टी हो, खाली हो। चलो अब इसमें दो चीजें हैं, फटाफट आपसे पूछूँगा। पहले तो इसमें एक एरर आप निकाल के बता सकते हो क्या मेरे को? चलो जितने लोगों को ये एरर पसंद समझ में आए डालना कमेंट्स में, आज सबको हार्ट दूँगा मैं। बड़ी प्यारी सी और खूबसूरत सी क्लासिक सी एरर है, सबकी पकड़ में आनी ही चाहिए। अब वो एरर मैं आपको बाद में बताता हूँ, पहले दो फ्रेजल वर्ब्स को सीखेंगे। देखो दो फ्रेजल वर्ब्स हैं जो बनती हैं ले से। किससे बनती हैं जी? ले से। एक का मतलब होता है खर्चे करना, दूसरे का मतलब होता है सेविंग करना, बचत करना। कुछ भी नया नहीं पूछ रहा हूं, जो क्लासेस में रेगुलर हैं वो ऑलरेडी जानते हैं। ले आउट पहली फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब होता है खर्च करना। यहाँ आप ये भी लिख सकते थे तो प्राइवेट सेक्टर है लेड आउट, है ना, सेकंड फॉर्म लगी तो laid out an estimated 43 billion dollars. Save करने के लिए ले से फ्रेजल वर्ब बनती है ले असाइड। किसी चीज को साइड में ले कर देना, फ्यूचर के लिए सेव कर लेना। ले असाइड को हम सेट असाइड भी बोलते हैं। ले असाइड और सेट असाइड एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं। चलो अब एरर क्या है? एरर ये है कि बिटवीन लगा है तो टू नहीं आता, बिटवीन के साथ में आता है एंड। दो आपको जो है, पेयर्स को याद रखना है। किसी भी चीज़ की रेंज बतानी हो, दिल्ली से मुंबई तक, उन्नीस सौ अठानवे से 2022 तक, यहाँ से लेकर के वहाँ तक, तो दो पेयर से आप बता सकते हो फ्रॉम टू या बिटवीन एंड, पर इनको आपस में मिक्स नहीं करना है। फ्रॉम के साथ में टू आएगा, बिटवीन के साथ में एंड आएगा, फ्रॉम के साथ में एंड नहीं आएगा, बिटवीन के साथ में टू नहीं आएगा। जैसे ब्रिटिश इंडिया या the British ruled India between 1600 to 1947, अंग्रेजों ने राज किया भारत पे सोलहवीं सदी से उन्नीस सौ सैंतालीस तक, तो रेंज आ गई टाइम की। अब रेंज आ गई तो आपने लगा दिया बिटवीन, लेकिन यहाँ क्या लगा दिया टू। अब दो तरीके हैं, या तो यहाँ लगा दो एंड बिटवीन एंड जोड़ दो, या फिर इस टू को रहने दो, यहाँ लगा दो फ्रॉम। समझ में आ रही है ना, दोनों का मतलब एक ही है, लेकिन सही पेयर को यूज करना है, आपस में चाचा मामा को मिक्स नहीं करना है। There were seven gas pumps from Nagpur and Mumbai. सात पेट्रोल पंप्स थे, गैस पंप थे नागपुर से मुंबई के बीच में। एंड लगा है तो यहाँ लगेगा बिटवीन, बिटवीन, और अगर बिटवीन नहीं लगाना, फ्रॉम लगाना है तो यहाँ लगेगा टू। चलिए यहाँ भी वही हुआ, बिटवीन के साथ में टू लगा बैठा, आर्टिकल ने गलती कर दी। कह रहे that epic failure is perhaps the biggest reason why in 2010s many drug firms abandoned or cut back on neuroscience research. कह रहा है ये जो बड़ी नाकामयाबी थी, एपिक फेलियर थी, 25 साल तक इतने पैसे गंवा दिए, एक रुपए का भी इलाज नहीं किया। कह रहा है यही शायद सबसे बड़ा रीजन है, is perhaps the biggest reason. और किस चीज़ का, क्यों 2010 के अंदर बहुत सारी ड्रग कंपनीज ने, फर्म्स ने अबेंडन कर दिया, पीछा छुड़ा लिया, या फिर कट बैक कर दिया, काट छांट के छोटा कर दिया न्यूरोसाइंस की रिसर्च को। तो 2010 में इन कंपनियों ने क्या बोला, हमारे बस का ना है, ब्रेन की रिसर्च हम नहीं करेंगे। चलिए फेलियर की वर्ब है इज, ड्रग फर्म्स की वर्ब है अबेंडेंट और कट बैक, दोनों ही वर्ब्स हैं और कंजंक्शन से जुड़ी हैं। कट बैक का मतलब होता है कटौती करना। चलो आ जाओ, लास्ट पैराग्राफ है शायद, ये सेकंड लास्ट है। अब बता रहा है नया क्या हुआ, कह रहा है however a renaissance has been taking place in neuroscience. कह रहा है हालांकि एक रेनेसांस जो है ना टेक प्लेस कर रहा है, अकर हो रहा है दिमाग की रिसर्च के फील्ड में। रेनेसांस का मतलब होता है पुनर्जागरण। ये आया था यूरोप में तेरहवीं चौदहवीं पंद्रहवीं सदी में। उससे पहले मिडल एजेस थी, यूरोप पूरा जो है अंधकार में था। यूरोप के अंदर कोई नया आर्ट साइंस कल्चर कुछ भी नहीं हो रहा था, सब जो है चर्च की लड़ाइयाँ लड़ते थे। फिर उसके बाद कुछ विचारक हुए यूरोप में, उन लोगों ने साइंस और आर्ट को आगे बढ़ाया, तो उसको बोलते हैं पुनर्जागरण और इंग्लिश में बोलते हैं रेनेसांस। कह रहा है ऐसा ही एक रेनेसांस, एक पुनर्जागरण जो है टेक प्लेस कर रहा है आजकल न्यूरो साइंस के फील्ड में। और कैसे? With many prime drug companies showing renewed interest in the field. ये कर रहा है कई बड़ी बड़ी प्राइम जो है मुख्य ड्रग कंपनीज के दिखाने के साथ ही, शो करने के साथ ही एक नए, एक रिन्यूड इंटरेस्ट को, रुचि को इस पूरे फील्ड के अंदर। सेंटेंस सिंपल है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस लगा हुआ है, पीपीसी, ये टेक प्लेस कर रहा है, पहले भी कर रहा था और आज भी कर रहा था। तो हैज बीन प्लस में वर्ब की आईएनजी फॉर्म। रिन्यूड का मतलब होता है नए सिरे से पैदा हुआ हुआ, जो रिन्यू हो, जो री एनर्जाइज्ड हो। आगे क्या कर रहा है, कुछ अब आपको एक फील्ड बताएगा जो है ब्रेन की रिसर्च के। कह रहा है optogenetics which uses genetic manipulation to get animal brains to reveal their workings and open them up to change through the use of light.
Is transforming brain science in the laboratory. कह रहा है जो ऑप्टोजेनेटिक्स है, अब ये कोई टेक्निक है, कोई समझ लो कोई साइंस का कोई ट्रीटमेंट जो है प्रोटोकॉल है। कह रहा है ऑप्टोजेनेटिक्स नाम की जो बला है ना, जो कि इस्तेमाल में लेती है जेनेटिक मैनिपुलेशन को। मैनिपुलेशन का मतलब होता है छेड़छाड़, जेनेटिक का मतलब होता है आपके जीन से रिलेटेड। कह रहे ये वो चीज़ है जो आपके जीन से छेड़छाड़ करती है, और किस लिए भाई? ताकि गेट करवा सके एनिमल ब्रेन्स को रिवील। यहाँ पे गेट का पॉजिटिव यूज हुआ है, ताकि मजबूर कर सके एनिमल के दिमाग को कि वो रिवील करे देयर वर्किंग, अपनी वर्किंग को, अपने काम करने को तरीके को। और ओपन दैम करती है, खोल करके रखती है उनको up to the change, change के सामने, उनको चेंज के लिए तैयार भी करती है। कह रहा है ये जो टेक्निक है ना इस टाइप की, और ये सारा काम होता है through the use of light, प्रकाश के लाइट के इस्तेमाल से, रोशनी के इस्तेमाल से। कह रहा है ये टेक्निक जो है ना ये ट्रांसफॉर्म कर रही है पूरे तरीके से, कायाकल्प कर रही है ब्रेन साइंस को लेबोरेटरी के अंदर, हमारी प्रयोगशाला के अंदर। थोड़ा लंबा सेंटेंस है लेकिन एक बार में समझ आ गया होगा। कह रहा है as is the growth of tiny brain like organoids. कह रहा है जैसा ही कर रहा है ग्रोथ जो छोटे छोटे ब्रेन जैसे ऑर्गेनॉइड्स की है। अब ये ऑर्गेनॉइड क्या है हमें नहीं पता। तो जो काम ये कर रहा है ना ऑप्टोजेनेटिक्स ट्रांसफॉर्म करने का, वही काम जो ग्रोथ भी कर रहा है टाइनी ब्रेन लाइक सेल्स का ट्रांसफॉर्म करने का, ऑर्गेनॉइड्स नाम का ये चीज। सेंटेंस थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। इसकी वर्ब है इज ट्रांसफॉर्मिंग, विच की वर्ब है यूजेस, विच आया ऑप्टोजेनेटिक्स के लिए, ग्रोथ की वर्ब है इज, एज कंजंक्शन से शुरू किया गया, इसके सेंटेंस के अंदर इन्वर्जन किया है। एक मैंने वीडियो करवाई हुई है एज के सभी इस्तेमाल, यूट्यूब में डालोगे ना ऑल यूजेज ऑफ एज, तो आपको वो वीडियो, वीडियो दिखेगी, वहां पे आपको समझाया गया एज जब भी बीच में आती है कंजंक्शन बनके तो वो इन्वर्जन भी करवा देती है। चलो आगे क्या हो रहा है जी, कह रहा है growing openness to investigation of previously recreational and stigmatized drugs is widening the range of possible medicines. कह रहा है ग्रोइंग ओपननेस जो आ रही है, एक नया जो खुलापन जो आ रहा है आगे बढ़ता हुआ, और किसके लिए? इन्वेस्टिगेशन के लिए, जांच के लिए, तहकीकात के लिए, ऐसी ड्रग्स का जो पहले रिक्रिएशनल थी या स्टिग्मेटाइज थी। रिक्रिएशनल का मतलब है जो रिक्रिएशन के लिए यूज होती है, रिक्रिएशन मतलब एंटरटेनमेंट। तो ऐसी ड्रग्स जो लोग मजे के लिए लेते हैं, कोकेन, हेरोइन, गांजा, या फिर वो स्टिग्मेटाइज थी, उनमें गलत तो कम था लेकिन उनको गलत समझा जाता था, डिस्ग्रेस किया जाता था। कह रहा है ऐसी ड्रग्स के लिए जो एक ओपननेस आई है ना, नहीं कि इनमें भी इन्वेस्टिगेशन हो, कह रहा है ये ओपननेस ही अपने आप में is widening the range of possible medicine, ये वाइडन कर रही है, बड़ा कर रही है पॉसिबल मेडिसिन की रेंज को। तो आजकल साइंस उन ड्रग्स को भी देख रहा है जिनको पहले हम गलत समझते थे, जिनको लोग मजे के लिए इस्तेमाल करते थे, अब साइंस जो है इनको इलाज के लिए इस्तेमाल कर रहा है। ग्रोइंग ओपननेस की वो है इज वाइडनिंग। रिक्रिएशनल मैंने आपको बता दिया जो रिक्रिएशन के लिए हो, रिक्रिएशन का मतलब होता है एंजॉयमेंट। तो रिक्रिएशनल ड्रग्स कौन सी होगी? Drugs that are used for enjoyment, और यूज्ड नहीं, मैं इसको अब्यूज्ड लिखूंगा, आप ऐसे ही कोई नशे की दवाई ले रहे हो तो आप उसको अब्यूज़ कर रहे हो ना। रिक्रिएशनल स्टडीज़ क्या होंगी? ऐसी स्टडीज़ जो आप इंजॉयमेंट के लिए करते हैं। तो इस वर्ड को आप रिक्रिएशन को ध्यान में रखें। स्टिग्मेटाइज्ड का मतलब होता है जिस पे लांछन लगाओ, जो डिस्ग्रेस्ड हो, जो डिनाउंस्ड हो। कह रहा है projects like UK Biobank track hundreds of thousands of individuals over a generation. कह रहा है ऐसे भी प्रोजेक्ट चल रहे हैं यूके बायोबैंक जैसे, जो ट्रैक करते हैं, जो अच्छे से मेजर करते हैं, पीछा करते हैं हजारों लोगों का, सैकड़ों लोगों का एक जनरेशन के दौरान, एक पूरी पीढ़ी के दौरान, और मोर या फिर उससे भी ज़्यादा। और कह रहे हैं इन प्रोजेक्ट्स को and should help answer questions about the roots of brain disorders. इनको हमें हेल्प भी करना चाहिए इन प्रोजेक्ट्स को आंसर करने में उन सवालों को जो है जड़ को लेकर, रूट्स को लेकर के ब्रेन डिसऑर्डर्स की, दिमागी बीमारियों की। जैसे कि दिमागी बीमारी है डिमेंशिया, इसको बोलते हैं सठियाना। ये भी एक दिमागी बीमारी होती है, साठ सत्तर साल के आप हो जाएंगे ना, आप उल्टी सीधी बातें करेंगे। तो कह रहे हैं जैसे दिमागी बीमारी है डिमेंशिया यानी कि सठियाना, which takes decades to emerge, जो कि कई दशक लेती है इमर्ज होने में, पचास साठ साल के बाद आदमी के अंदर ये पैदा होती है। सिंपल सेंटेंस है, कुछ रिपीट वाला नहीं है करने का। प्रोजेक्ट्स की वर्ब है ट्रैक, प्रोजेक्ट्स की दूसरी वर्ब है एंड कंजंक्शन के बाद शुड हेल्प। डिमेंशिया के लिए लगाया गया विच, इसकी वर्ब है सिंगुलर क्योंकि डिमेंशिया भी एक सिंगुलर डिसीज है। चलो आ जाओ लास्ट पैराग्राफ पे। अब आपको सजेशन देगा साइंटिस्ट लोगों को और भी क्या करना है। कह रहा है as hopes rise for tackling this final frontier of biomedicine. कह रहे जैसे जैसे होप्स जो है ना राइज कर रही हैं टैकल करने के लिए, निपटने के लिए इस फाइनल, इस आखिरी फ्रंटियर को यानी मोर्चे को, फ्रंटियर मतलब मोर्चा, और मोर्चा किसका है? बायोमेडिसिन का, ह्यूमन मेडिसिन का। कह रहे जैसे जैसे हमारी आशाएं बढ़ती जा रही हैं, उम्मीदें बढ़ रही हैं इस फील्ड में, इस फ्रंटियर पे, it is worth remembering that the secrets to a healthy brain are not only going to come from a pill और साइकोथेरेपिस्ट काउच। तो ये चीज़ हमें याद रखनी पड़ेगी, याद रखने लायक है। जो सीक्रेट्स हैं एक हेल्दी ब्रेन के, वो ना केवल आने वाले हैं, ना not going, not only going to come from किसी दवा से या किसी साइकोथेरेपिस्ट के काउच से। अब ये काउच का मतलब ये नहीं है उसके सोफा से, काउच का मतलब होता है वैसे सोफा। तो साइकोथेरेपिस्ट के सोफा पे बैठ के उससे बात करोगे तो ब्रेन हेल्दी नहीं होगा, कहने का मतलब ये। सेंटेंस सिंपल है, पहले कर चुके हो इसको। इट की वर्ब है इज, वर्थ और बिजी दोनों अपने बाद वर्ब की आईएनजी फॉर्म लेते हैं। सीक्रेट्स की वर्ब है आर, सीक्रेट मतलब मिस्ट्री है ना, आर गोइंग समझ लो, सीक्रेट की वर्ब है आर गोइंग। कह रहा the health of the brain is influenced by what goes on outside. कह रहा है जो ब्रेन की हेल्थ है ना वो इन्फ्लुएंस्ड होती है, प्रभावित होती है इस चीज़ के द्वारा बाय, और कौन सी चीज़, क्या गो ऑन होता है। गो ऑन होने का मतलब होता है घटित होना। क्या घटित हो रहा है, गो ऑन हो रहा है आउटसाइड इट, इस ब्रेन के बाहर। जैसे कि such as nutrition, exercise, abuse of alcohol, education, social connection and pollution. तो ये सारी चीज़ें, कितनी शराब पीते हो, कितनी एक्सरसाइज करते हो, क्या खाना खाते हो, लोगों से कैसे बातचीत है, कितने पढ़े लिखे हो, ये सारी चीज़ें भी आपकी ब्रेन हेल्थ को इन्फ्लुएंस करती हैं।
हेल्थ ऑफ द ब्रेन की वर्ब है इज इन्फ्लुएंस्ड, पैसिव वॉइस में इन्फ्लुएंस का मतलब होता है प्रभावित होना, जो है इंपैक्टेड होना। व्हाट की वर्ब है गोस। कह रहा है none of this should be surprising, और कह रहा है इनमें से कोई भी चीज़ सरप्राइजिंग नहीं होनी चाहिए, आपके लिए हैरानी भरी नहीं होनी चाहिए, जो हमने ऊपर बात की। कह रहा है the health of the brain is tied to the health and well being of the body. कह रहा है जो दिमाग की हेल्थ है, हेल्थ ऑफ द ब्रेन है, वो बंधी हुई है, टाइड टू है। टाइड टू का मतलब होना अटैच टू होना, ठीक है, अटैच टू होना। ये अटैच टू है, बंधी हुई है हेल्थ के साथ में और भलाई के साथ में, वेल बीइंग के साथ में, पूरे शरीर की, द बॉडी की। और कौन सी बॉडी भाई? दैट इट सिट्स इन, जिसमें ये बैठा हुआ है। तो जिस बॉडी में ब्रेन बैठा है ना, उस बॉडी की हेल्थ ही ब्रेन की हेल्थ को डिटरमिन करेगी। तो सीधे सीधे ब्रेन की बीमारी का इलाज नहीं ढूंढ सकते। नन की वर्ब है शुड बी, हेल्थ की वर्ब है इज टाइड। टाइड यहाँ पे एडजेक्टिव है, एक्चुअल में वर्ब नहीं है। टाइड टू का मतलब होता है इसका अटैच टू होना, किसी से जुड़ा होना। टाइड यहाँ पे वर्ब नहीं है, टाइड एक एडजेक्टिव है ना। ब्रेन इज टाइड। इट की वर्ब है सिट्स। कह रहा है efforts to ensure better brain health are an investment. कह रहा है जो हमारी कोशिशें हैं इंश्योर करने की, इस चीज़ को श्योर बनाने की, पक्का बनाने की, अच्छी ब्रेन की हेल्थ को, कह रहा है ये एफर्ट्स जो है ना एक इन्वेस्टमेंट है, एक निवेश है। और कैसा investment? That will keep paying dividends, जो कि कीप पेइंग करेगी फ्यूचर के अंदर, इस चीज़ को जारी रखेगी पे करने को। और किसको? डिविडेंड्स को, यानी मुनाफे को। डिविडेंड मतलब मुनाफा, एडवांटेज है ना, प्रॉफिट। और कब कैसे करेगी? For individuals and for societies for decades to come. हर आदमी के लिए, हर समाज के लिए और कई सालों के लिए, कई दशकों के लिए। तो अच्छे अगर आप एफर्ट्स लगाते हो तो अगले कई दशक तक पूरा समाज जो आपके दिमाग से हेल्दी रहने वाला है। एफर्ट्स की वर्ब है आर, दैट की वर्ब है will keep, will keep paying. Keep paying मतलब किसी चीज़ को कंटिन्यू रखना। डिविडेंड का मतलब होता है लाभ, मुनाफा, प्रॉफिट, एडवांटेज, बेनिफिट। चलिए, इंटरेस्टिंग आर्टिकल था, ज़्यादा मुश्किल नहीं था, साइंस थीम थी, थोड़ा आपको मुश्किल वैसे लग सकता है ना, नया आपके लिए पढ़ने वाला हो। जल्दी से आएंगे क्विज पे। क्विज को मैंने मुश्किल बनाया है, मैं तीन से ज़्यादा नंबर किसी के एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ छः में से। पहला तो कलर बिटवीन द लाइंस, इस ईडियम का मीनिंग पूछा है तो मेरे ख्याल से बताने की जरूरत नहीं है, खुद से बता देंगे। चौथे पांचवें में दो एरर्स हैं। एरर्स कहाँ हैं मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा हिंट दे रहा हूँ, दोनों एरर्स को आराम से ढूंढ लेना। पहले के अंदर एक कॉम्प्रिहेंशन का क्वेश्चन है, फार्मा सेक्टर ने न्यूरो साइंस की रिसर्च को क्यों खत्म कर दिया, अबेंडन कर दिया। तो ये अच्छे से आपको करवाया गया कौन सी घटना के बाद में फार्मा कंपनियों को लगा कि न्यूरो साइंस पे रिसर्च नहीं करनी है। ब्रेन बड़ा कॉम्प्लेक्स है इसलिए, ब्रेन के जो डिसऑर्डर्स हैं वो सबसे ज़्यादा डिसेबिलिटी लाते हैं इसलिए, या फिर बहुत सारा खर्चा किया था अल्जाइमर पे उसका कोई फल नहीं निकला इसलिए, और या फिर आपको लगता है बी और सी दोनों ही आंसर है तो डी आपको आंसर बनाना पड़ेगा, है ना, बी एंड सी बोथ।
मेरे ख्याल से कर लोगे। फर्स्ट कमेंट में आंसर है, इस पहले खुद से ट्राई करो, फिर फर्स्ट कमेंट को जाके चेक करना। सेकंड पूछ रहा है what it meant by recreational drugs as reference in the passage. Recreational drugs क्या होती हैं, जैसा कि पैसेज में लिखा हुआ है, वो वाली ड्रग्स जो रिसाइकल होती हैं, वो वाली ड्रग्स जो अब्यूज होती हैं एंटरटेनमेंट के लिए, वो वाली ड्रग्स जो एंजाइटी को कंट्रोल करती हैं, या वो वाली ड्रग्स जो न्यूरो डिसऑर्डर्स को फाइट करती हैं। अच्छे से आंखें खोल के आर्टिकल पढ़ा है तो मेरे ख्याल से सबको आता होगा। थर्ड में आपसे पूछा है कि साइकोलॉजिस्ट के काउच का क्या मीनिंग है। अभी अच्छे से मैंने आपको समझाया था, ये मेडिकल ट्रीटमेंट को बोलते हैं साइकोलॉजिस्ट के काउच, या साइकोलॉजी के साइकोलॉजिस्ट के ऑफिस में जो फर्नीचर रखा होता है उसकी बात हो रही है, या जो पैसे लेता है साइकोलॉजिस्ट उसकी बात हो रही है, या साइकोलॉजिस्ट की जो डिग्री है उसकी बात हो रही है। तो इसको आपको थोड़ा सा दिमाग से देना आंसर, सीधे सीधे जो लिखा हुआ है वो इसका मतलब नहीं है। काउच का मतलब होता है वैसे सोफा। चलो अब आंसर देख लेना, पांचों के डाल रहा हूँ छहों क्वेश्चंस के इस फर्स्ट, फर्स्ट कमेंट में इसी वीडियो के नीचे। बताना आउट ऑफ सिक्स कितने मार्क्स मिले, जरूर से समराइज कर सको पूरे आर्टिकल को तीन चार सेंटेंसेज में, तो समरी डालने की भी कोशिश करना in English in the comment section. Writing, SSC, banking, बहुत सारा नया कंटेंट आ रहा है, चीज़ें अपडेट हो रही हैं नए पैटर्न के हिसाब से, है ना। तो प्रीलिम्स, मेंस, कॉम्बो सब कुछ अवेलेबल है। आप मेहनत करने वाले बनो, ऐप को डाउनलोड करो, कमेंट सेक्शन में लिंक रखा हुआ है। कोर्सेज को लास्ट मोमेंट के लिए नहीं छोड़ना है, पंद्रह दिनों में भगवान भी आपको तैयारी नहीं करवा सकता, मेरी तो बात ही कुछ और है। तो दो तीन महीने अपने आप को जरूर से देने हैं। ये नंबर है व्हाट्सअप, टीम से बात कर सकते हैं वाया व्हाट्सअप अगर कोई भी क्वेरी आपकी हो। Until then, signing.